हाई मैं हूँ निकिता शर्मा और आप लोग देख रहे हैं INN24 देखते रहें नमस्ते मैं हूँ भीशेग बच्चन, keep watching INN24 नमस्कार, स्वागत है आपका INN24 पर, आपके साथ मैं हूँ पृतिय सेंग, बुलेटिन की शरुवात करते हैं, हेडलाइन्स के साथ पाली में यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादों ने भाजपा पर साधा जम कर निशाना कहा गोंगपा और समाजवादी पार्टी, सरकार में हुआ शामिल तो पहले ही घंटे होगी कैबिनेट की बैठक, करेंगे खिसानों का कर्दमा ओपी चौधरी के प्रचार के लिए खर्टियां पहुंची बॉलिवुट की ड्रीम गल और भाजपा सांसद हेमा मालनी कहा ओपी ने माटी की सेवा के लिए सब कुछ छोड़ा, अब आप ही बनाए विठायक, हिमा मालनी को देखने उम्राजन सेलाब शहर में गुजराती समाज ने हर्शो लास के साथ निकाली परम इस्ट जलाराम वखपा की शुखायात्रा, बड़ी संख्या में समाज के लोगों ने की शिर्कत और बस्तर में नहीं थम रहा नकसलियों का खून खराबा, सुक्मा में निर्मान कारे में लगे भिलाई के एक ठिकेदार की निर्मम तरीके से की हत्या, मजदूरों को भी पीटा छे गाड़ियों को किया आग के हवाले चुनावी मैदान में इन दिनों सभी पार्टियों के स्टार प्रचारों को के दौरे की मानों बार सी आ गई है इस हाइटेक प्रचार में छोटी और शेत्रिय पार्टियां भी पीछे नहीं है इसी कड़ी में गोडवाना गरतंत्र पार्टी के मुख्या और पाली तानाखार विधान सभा से उमिदवार हीरा सिंग मरकाम के पक्ष में प्रचार करने पहुँचे उत्तर प्रदेश के पुर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादाओ ने प्रदेश की भाश्पा सरकार को आड़े हाँ थो लिया उन्होंने कई अलग-अलग मुद्दो पर डॉक्टर रमन सिंग और अपने प्रदेश के योगी सरकार के अलावा केंद्र की मोधी सरकार को कड़ घरे में खड़ा किया अखिलेश यादाओ ने कहा कि कॉंग्रेस भले ही किसानों का कर्ज माफ करने की बात कह रही हो लेकिन अगर गोंगपा सपा गडबंधन की सरकार बनाने में साभागिता होती है तो उसके अगले ही घंटे कैबिनेट की बैठक की जाएगी और किसानों का कर्ज माफ कर दिया जाएगा उन्होंने भाजपार पर लोगों को जाती और धर्म के नाम पर बाटे जाने का भी गंभीर आरोप लगाया जल जंगल जमिन के मुद्दे पर प्रदेश्य सरकार को निशाने में लेते हुए कहा कि आज हर वर्ग भाजपा की नीतियों से परिशान है उनके लोगो दलित और आदिवासी को सम्मान मिल सकेगा राजसरकार की तरब से मुबाइल बांटे जाने पर उन्होंने सरकार के मेक इंडिया पर तंच कस्ते हुए कहा कि यहां लोगों को चीन के उत्पाद नहीं खरिदने को कहा जाता है जबकि प्रदेश्य सरकार उन्हीं लोगों को चैनिज मोबाइल थमा रही है या मोबाइल भारत में भी नहीं बना है उन्होंने कहा कि इससे एक बार फिर साफ हो गया है कि सुदेशी को लेकर भाजपाद दोहरा रवया अपना रही है इसमास सिटी योजना पर भी तंच कस्ते हुए कहा कि सरकारों ने बड़े शहरों को इसमास सिटी के तौर पर विक्सित करने की बाते कहीं है शियादव ने कहा कि अगर किसान इसमार्ट होगा क्रिसी इसमार्ट होगी तो ही देश और प्रदेश इसमार्ट हो सकेंगे और हमारे मुख्यमंत्रियां आए मैंने तो तस्वीर देखी आप शायद मैतर बता सकते हैं कि वो काला चश्मा लगा करके कह रहे थी कि जो इनका नहीं वो किसी का नहीं हम तो कहते हैं कि जो देश का नहीं वो किसी का नहीं जो पिश्णों का नहीं आदिवासियों का नहीं किसी का नहीं यह देश को बाटना चाहते हैं जाती और धरम में हमने तुत्त प्रदेश में देखा कैसे बाट रहे थी इसलिए इस देश के लोगों की गरीबों की जरुआ थे आज मकान हम समाजवादी लोग लोही आवाज देना चाहते हैं जो कि हमें पांच लाग का भी दे दे रहे हो दाल पांच रुपए की दे रहे हो तो हम यह कहना चाहते हैं कि चावल दाल दूद और भी फ्री गरीबों को देंगे और यह उत्तव प्रदिस में करके दिखाया है तमाजवादी पार्टी और गोडवाना पार्टी का अगर सीटें जादा होंगी कोई भी सरकार पनाएक दबाब बनेंगे कि पहले घंटे में कैविनेट हो और पहले ही फैसले में किसानों करज माफ़ को वादा कर रहे हैं कि मुबाइल कहीं ऐसा तो नहीं चाइना का असेंबल करके मुबाइल दे रहे हूं जो माक्रो मैक्स कम मिल ला है आप जानकारी करना यह फैक्ट् आपको बता दे कि मौझुदा चुनाव में गुडवाना गर्तंत्र पार्टी का समाजवादी पार्टी से गडबंधन है गोंगपा कई दूसरे सीटों पर भी सपा के साथ चुनाव मैदान में उतरी पाली ताना खार के बदले समीकरण से इस बार हीरा सिंग मरकाम को अपनी जीत की पूरी उम्मेद है बॉलिवोड की ड्रीम गर्ल को हर कोई जानता है ये बॉलिवोड में धमाल मचा कर अब राजनीती में धमाल दिखाने खर्टिया विथांसभा शेत्र अंतरगत खर्टिया नगर पाली का ग्राउंड पहुंची जहां हजारों मदाताओं की उपस खर्टिया विधानसभा शेत्र भाजपा प्रत्याशी ओपी चौधरी को भारी मतों से विजई कराने की अपिल की भारत के प्रधान मंद्री नैंडर मोदी की योजनाओं को बहुत बढ़िया बताया वही अनदाताओं की याद करते हुए प्रदेश के मुख्या के कारियों को कहते हुए नगरपालिक छोटे से मैदान में ड्रीम गल का कारिकरम असफलताओं का रह गया ऐसे लोगों के जुबान में था वही पत्रकारों के लिए भी किसी प्रकार की विवस्था नहीं रही वही प्लिस प्रशासन की लापरवाह रवय्या मत्रवा सांसत की सुरक्षा में भारी चूख हो सकता था भाजपा प्रत्याशी ओम प्रकाश चौधरी का मार्मिक अपिल लोगों में असर करते दिखी वही उन्होंने महा साथ महिने का वक्त खर्तिया विधान सभा के मद्दाताओं से मागी अगर उनका कारिया अच्छा रहा तो जनता उन्हें दो बारा मौका देगी भाजपा के स्टार प्रिचारक उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भुदवार को करीब बारा बचकर पैतालिस मिनट पर रायगर पहुंचे मिनी स्टेडियम में रायगर जिले के पाँचो विधान सभा के प्रत्याशियों के पक्ष में आम जन को संबोधित किया योगी आदित्यनाथ के रायगर पहुंचते ही भाजपा कारेकरताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया जन सबा में हजारों के संख्या में लोग शामिल हुए थे। रायगड के मिनी स्टेडियम में उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाथ ने कॉंग्रेस पर करारा प्रहार किया। उन्होंने कहा कॉंग्रेस और कुशासन एक दूसरे के प्रतीक हैं। योगी न मध्यप्रदेश, ओरिसा, बिमारू राज्य कहलाते थे। यहां 15 वर्षों में रमन सिंग के नित्रुत में विकास की शांदार यात्रा बढ़ाई है। 36 गर डबल इंजन मोटर बन गया है। विकास के नए किर्टिमान इस्थापित किये गये हैं। रमन सिंग के नित्रुत की मुक्त कंट से प्रश्यंसा की, वही 36 गर में हर वर्ग के लिए संचालित योजनाओं की सरहना की। उन्होंने भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान करने का आहवान किया। वजरंगावली ने क्या कहा था? एक ही बात कही थी. रम का जी कीने भी नो जो ही कहां विस्राम। एन्हें जब तक रम का कारे नहीं करूँगा तब तक विस्राम नहीं लूँगा। और आप को भी यही करना है। एक ही कारे होना चाहिए जाके फृयाने रम वेदे ही याद करना जिसके पास कमल का छाप नहीं है, कमल का निसान नहीं है, हमारा कितना ही इस नहीं क्यों नहीं हो, उसको वैसे ही त्याग देना चाहिए जैसे आप अपने किसी बैरी को त्याग दे हैं मोदी जी, डॉक्टर रमन सिंग से अमित्सा जी केवल इनी को ध्यान में रख करके भारती जनता पार्टी के चुना चिन्न को ध्यान में याद करिये और बीस नौंबर को, रायगड से सी रोसनलाल अग्रवाल जी को, खर्सिया से सी ओपी चौदरी को, सारगड से सी केरवाई मनहर को, लेलुंगा से सत्यानन्द राठिया को, और ध्रम जैगड से सी मती नीले राठिया को, कमाल चुना चिन्न पर भारी मतों से चुना जिताने के पील, आप सब से करते हुए, मैं बाणी को देता हूं गिराम। करते हुए, श्री योगी ने कॉंग्रेस पर जम कर हमला बोला। अगर दूसरे चरण के मतदान के लिए सब को अपने मलाधिकार का परयोग करना है। उन्होंने कहा कि राम राज्य की परिकलपना को प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग की सरकार ने साकार किया है। कॉंग्रेस के नारे और वायदे जूटे हैं, उन पर कभी विश्वास नहीं किया जा सकता है। जिस सरकार ने आपके हितों के ले कारे किया, यहां पर च्छटीज गड़ पहला राज्य था जिसने स्वास्त बीमा के ले, यहां के नौजवानों के ले, यहां के गरीबों के ले, यहां के किसानों के ले, पचास हजार रुपे की स्वास्त बीमा का कबर दिया, स्वास्त एक लाग का किया और एक लाग का करने के बाद मोदी जी ने उसे पांच लाग का करने का कारे किया है पांच लाग तक की स्वास्त की सुग्दा हर गरीब को हर नागरी को यहां पर मुप्त में मिलेगी या कारे अगर किसी ने किया तो भारती जंता पार्टी ने किया है और इस कॉंग्रिस देश्वी भाजन का प्रमुक कारण है। उन्होंने दावे के साथ कहा कि राहुल गांधी के निर्टृत में इस देश में कभी कॉंग्रिस की सरकार नहीं बनेगी। चुनाव में जहां कई तरह के अल्पकालिक रोजकारों का स्रिजन होता है तो वहीं कई दूसरे लोगों के लिए या पूरा मौका परिशानी के तौर पर सामने आता है। दक्षिन भारत से नारियल का पौधा बेचने कोर्वा पहुंचे एक व्यवसाय की। बलकि वह उन्हें बताता है कि वह प्रचार नहीं कर रहा है बलकि वह पौधे बेचने निकला है। लोगों ने अपने निर्मान सामगरी मुख्य मार्ग पर ही डंप करा दिया है। इन हालात में दो पहिया वा पैदल चलने वाले लोगों की जान पर आफ़त बन गई है। इस तरह चोटे चार पहिया वाहन चालक को भी काफी परिशानी पेशारी है। रागिर अपनी जान जोखिम में डाल कर सड़क पर चलने को विवश हो गए हैं। परिशान लोगों ने बताया कि बड़ी मात्रा में सड़कों के किनारे रेत, इट और गिटी रख दिये गए हैं। इस कारण सड़क पर गारियों की आवाजाही से धूल के गुबार उड़ रहे हैं। सड़क के किनारे के दुकांदार भी इस तरह रखे निर्मार मटेरियल से काफी परिशान हैं। इसके बावजूद ना ही निगम ऐसे लोगों पर कारवाई कर रही हैं और ना ही यातायात विभाग की नजर इन पर हैं। की खुद निगम के भी मटेरियल इन में शामिल हैं। की यह मार्ग बेहद वैस्त रहता है। तेज रफतार से आने वाली गाडियों के लिए यहां किसी भी तरह की बड़ी दुर्गटना का कारण बन सकती है। लिहाजा निगम को चाहिए कि ऐसे बेपरवाह लोगों पर ततकाल कारवाई की जाए। वहाँ पर कहाँ टन लेपाए। एक छोटी सी गाड़ी भी टन लेपाती है। एक छोटी सी गाड़ी भी टन लेपाती है। अब अधर सब एक नॉर्मन स्पीड 30-30-40 क स्पीड में आते है। अब कोई आदमी आया किसी का धिखान कोड़ा है तो बहुत बड़ी दुर्गटना घट सकती बीचो भी चिट हो सकता है तो पता नहीं आता है एक तो यह गिट्टी आओगे एक चीज और बता देता हूं यह तो यह गिट्टी आपकी मेकाल से अभी पहले पालू रखा हुआ अभी गिट्टी रखा हुआ बालू पे अगर बाइक वाला देखी जिसां टन कर रहा है और वो रेथ है रेथ में सिलिप कर रहा है आपको ठीक है आपने कुछ निर्मान कर रहे है तो एक प्र जगह पे रखे एक जगह पे रखे मेरा कहने का मतलब है तो वसी आपकी यह हमारे वार्ड है कि आपने यहां पर रहा है इस रोड के हालत देखें यहां पर प्रेशन गुणने लागे एक तो पूरी रोड टूटी है अभी आप इजगा देखेंगे वहां अभी बीच में पूरा सीमेंट है तो इनोंने पाइपलाइन भी सागे सीमेंट गटा गया व आपको बता दे कि इस तरह की बद इंतजामी सिर्फ घंटा घर मार्ग में ही नहीं बलकि पावर हाउस रोड टीपी नगर मुड़ापार पुराना बस स्टैंड और दूसरे सडकों में देखने को मिल रही है जहां लोगों ने अपनी निर्मार समागरी सडकों की किनारी डम करा दी है इसे आवा गमन तो बाधित हो ही रहा है दुर्घटना की भी आशंका बनी हुई है कोर्बा में गुजराती समाज ने संत जलाराम बापा की जैंती बुद्वार को मनाई समाज के लोगों ने शुभायात्रा निकाली जिसमें भजन किर्टन कर समाज की महिला पुरोष युवक योतियों ने जलाराम बापा के प्रती आस्था व्यक्त करते रहे शुभायात्रा में संत जलाराम माता वीर बाई का जैकारा गुंजता रहा श्री जलाराम सेवा समीती के तत्वाधान में भुद्वार को शुभायात्रा शुरू हुई इसके पुर्व समाज के लोगों ने पूजा आर्चना की शुभा यात्रा के जलाराम मंदिर पहुँचने तक जगा जगा लोगों ने जलाराम बापा की आरती उतारी वा यात्रा में शामिल हुए बड़ी संख्या में यात्रा में शामिल महिला पुरोष बच्चे जलाराम बापा के भजन कीर्थन से शुभायात्रा को आस्था मैं बनाते रहे शुभायात्रा के जलाराम मंदिर पहुँचने पर स्वागत किया गया शुभायात्रा में गुजराती समाज के सभी पदाधी कारियो वह सदस्य सपरिवार उत्साहपूर्वक शामिल हुए मंदिर में शाम को आरती भजन कीरतन के साथ मध्य रात में महा आरती हुई इसके पूर्व भोग भंडारे में समाच के लोगों ने प्रसाथ ग्रहन किया लैलूंगा विधान सभा के जनता कॉंग्रेश चत्तिसगर जे के प्रत्याशे हिरदैराम राठिया के पक्ष में वोट दिलाने हेतू लैलूंगा के ग्राम घटगाओं पहुँचे जे सी सी जे सुप्रीमो अजे जोगी ने विशाल जनसभा को संबोधित किया राइगर चिले के विधान सभा लैलूंगा की जनता कॉंग्रेश चत्तिसगर जोगी पार्टी के सुप्रीमो अजे जोगी घटगाओं पहुचे थे जहां चत्तिसगर के मुख्या डॉक्टर रमन सिंग के उपर जम कर बरसे अजे जोगी ने रमन सिंग को लबराज जूठा कहा और जनता कॉंग्रेश चत्तिसगर जे की सरकार बनने पर शपत पत्र में लिखे सभी वादों को पूरा करने की बात कही अजित जोगी ने रिदयराम राठिया को जनता कॉंग्रेस चटिसगर जे की चुनाव चिन्हा हल चलाता किसान छाप में वोट देकर सरवाधिक मतों से विजय दिलाने की अपिल की भई अजित जोगी ने कहा कि निश्ची थी चटिसगर में जे सी सी जे की सरकार बनेगी जोगी की बात को सुनने पूरे लैलूंगा विधान सबाश शेत्र से चार-पाँच हजाल लोगों की भारी भेड उम्री थी सभी पार्टियों ने घोशना पत्र दिया है आप शपत पत्र दी समझ क्या करें अगर मैंने चुनाती दी है राहुल गांधी और अमित शाह की जूमत हो तो वो भी मेरे जैसे शपत पत्र दे है घोशना पत्र विवकूब बनाने के लिए दिया जाता है कुछ भी पूरा नहीं होता है अब मैंने शपत पत्र दिया है अगर पूरा नहीं करूँगा तो दो साल की जेल तो तो हमारी पार्टी मिलकर पूरे प्रदेश में बहुमत लाएंगे और हमारी सरकार अपने दम पर बनाएगे सुकमा जिले में नकसलियों का उत्पात जारी है नकसलियों ने एक ठेकेदार की हत्या कर दी है साथ ही नकसलियों ने निर्माड कारे में लगी वाहन को फूक दिया है दोरनापाल थाना शेत्र में नकसलियों ने निर्माड कारे में लगी वाहन को आग के हवाले कर दिया इतन कुंडा गाउं के टीम द्वारा 14 नवंबर को मुखबीर की सूशना पर बस स्टेंड कुंडा गाउं में कासिम खान जो की यूपी का रहने वाला है एवं एक विधी से संखर्श रत बालक के कबजे से बरामत किया गया जिसको 20 बी एंडी पास एक्ट के अपराद पाई जाने से गिरफतार कर न्याइक रिमांट पर भीजा गया है। ये सुक्तिस बैंग में रखने में इतार बस से जा रहा है। नकसल गड़ के रूप में जाना चाता था लेकिन भाजपा सरकार ने 15 सालों में नकसलियों को 11 जिले में समेट दिया है। और कारकरकाओं के अंदर एक उमंग और उत्साफ पैदा करने में उस समय हम लोगों ने काविया भीजा है। और मेहन भाजियों 2003 में आप लोगों ने भारती जंता पार्टी की पहली गार 36 गड़ में तरकार बनाए बनाए हम लोगों ने डाक्टर रमन सिंग को बुख्यमंत्री बनाए है। लोग ये कलपणा नहीं करते हैं। कि डाक्टर रमन सिंग 36 गड़ में बढ़ बड़ा परिवर्तन करनेchem है। लेकिंग डाक्टर रमन सिंग उस समय कहा था। कि मैं 36 गर्ष में परिवर्तन करूँगा और विकास की रोसनी को खरगर तक मैं पहुँचाने की मैं कोशिश करूँगा आज मैं विस्वास के साथ कह सकता हूँ कि 15 वरसों में आज 36 गर्षी नहीं बलकि 55 वरसों में कांग्रेस पार्टी नहीं कि अब नव सो कुछ किलो मीटर सड़कें बनाए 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 तो 15 वरसों के अंदर इसे सागे 3000 किलो मीटर करने का काम यदी किसी ने किया है तो ड़क्टर रवन सिंग ने क्या 55 वरस क्या 15 वरस पहले उत्तर प्रदेश में धान की खरीद ह क्यों क्या 15 वर्थ पहले कोई भी सरकार आपको बोनस देखिए यह सिल्सिला हिंदुस्तान मेरी किसी ने प्राद मखिया तो ड़क्टर रमन सिंग ने प्राद में 15 वरसों से केजल भारती जंता पार्टी की सरकार देख रहे हैं मैं दावे के साथ कहता हूं 55 वर्षों में जो कांगर्स नहीं कर पाई 15 वर्षों के अंदर डाक्टर रमन पे मिल के करजे दिखाया है बहुत मिलकर काम करेंगी तो सौभवे करेंगे तेजी के साथ ही श्रतिसकर करता है इसलिए मैं आप से होट मांगने के लिए हैं पहली बारा है इस जिले में तो आ चुका हूं ले लिए हमाएं प्कुषानों का करजमाब का है कांगर्स के लोगों के जानगा शवागा है आपने तो बहुत कुछ का आपको कांगर्स ने एक समय कहा था सन संतर में 48 साल करेंगे कांगर्स को ओड़ की जिए कांगर्स इस इस लस्तांट से गरीबी को समाते है वैं आप से बुलेटेन में फिलाल इतना ही देश और प्रदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए आप बने रहिए आएनन 24 के साथ आएनन 24 यूट्यूब फेस्बूक और ट्विटर पर भी देख सकते हैं वेब चैनल के लिए लॉग इन करें www.in24news.in नमस्कार झाल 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 झाल